Hello students, good morning. कैसे हैं आप लोग? मैं हूं सचिन, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel ESZ Academy पे। तो आज हम आपके लिए लेकर के आ गए हैं Tricky Network Theory का लेक्चर नंबर 19। तो जैसा कि आप लोग का डिमांड था, कुछ लोगों ने मुझे मैसेज भी किया कि आप सर नेटवर्क थ्योरम पे क्वेश्चन बनाइए, ठीक है। तो उससे रिलेटेड आप सभी के डिमांड पे आपके सेवा में हाजिर हूं लेकर के Tricky Network Theory का नेटवर्क थ्योरम पे बेस्ड अच्छे और ट्रिकी क्वेश्चन, ठीक है। तो सबसे पहला थ्योरम हम लोग उठाए यहाँ पर Thevenin's theorem, and this is the most important theorems of network theorem, ठीक है। तो बेसिकली यहाँ पर हम लोग Thevenin's Theorem को तीन पार्ट में कैटेगराइज किए हुए हैं। वेरी फर्स्ट पार्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे a network with only independent sources. उसके बाद नेक्स्ट जो आपका सबसीक्वेंट पार्ट है that is part number 2, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे a network with both independent and dependent sources. और जो लास्ट हमारा सबसीक्वेंट लेक्चर इसका होगा that is Tricky Network Theory का लेक्चर नंबर 21 में हम लोग डिस्कस करेंगे, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट होगा, that is a network with only dependent sources, ठीक है। तो बस इस लेक्चर में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं a network with only independent sources, जो बेसिकली थोड़ा सा रिलेटिवली इजी होता है, और बट, बट इससे रिलेटेड जो आपका एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है वो भी हम लोग देखेंगे, प्लस जो बेसिक क्वेश्चन होते हैं उसे भी हम लोग सॉल्व करेंगे। तो बस कहीं नहीं जाइएगा, हमारे साथ बने रहिएगा हमारे YouTube channel ESZ Academy पे। तो चलिए आज का सेशन हम लोग स्टार्ट करते हैं, that is a network with only independent sources, ठीक है। तो सबसे पहला मेरा टाइप है that is part number part 1, ठीक है। पार्ट 1 क्या है? Network with only independent sources. तो बेसिक थोड़ा सा कॉन्सेप्ट की मैं बात करूं, क्योंकि यहाँ पर हम लोग पूरा थ्योरी यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकते कि इतना ज़्यादा सफिशिएंट टाइम हमारे पास नहीं है। तो बस क्वेश्चन लेंगे हम लोग और उसी के थ्रू जो भी उसमें कॉन्सेप्ट होगा उसको हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो थोड़ा सा बेसिक पार्ट में अगर हम लोग जाएँ तो आपके पास में क्या दिया हुआ रहता है, आपका एक नेटवर्क दिया हुआ रहता है, एक आपका नेटवर्क दिया हुआ रहता है और आपका एक लोड टर्मिनल होता है, ठीक है। एक आपका क्या होता है, लोड टर्मिनल होता है, और उसी लोड टर्मिनल के थ्रू आपका करंट, वोल्टेज, एनर्जी, पावर कुछ भी आपका निकालना होता है, ठीक है। तो ये बेसिकली हमारा जो होता है load terminal is the target terminal, और इसको सपोज मैं मान लेता हूँ कि ए बी टर्मिनल है, और ये आपका क्या होता है, this is the target terminal. यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो मेरा यहाँ पर टारगेट टर्मिनल क्या है, ए बी टर्मिनल जो आपका है, this is the target terminal, this is the target terminal, ठीक है। और इसी के अक्रॉस या तो आपको बेसिक क्वेश्चन में फाइंड करना रहेगा कि आपका टारगेट टर्मिनल दिया रहेगा, लोड टर्मिनल, तो बेसिकली जो लोड टर्मिनल होता है वही हमारा क्या होता है, टारगेट टर्मिनल होता है। और उस लोड के थ्रू आपका करंट, वोल्टेज, एनर्जी, पावर कुछ भी निकालना हो तो बेसिकली आप क्या करते हो, लोड टर्मिनल को आप टारगेट टर्मिनल मानते हो और उसी के अक्रॉस आप पूरा नेटवर्क को रिप्लेस कर देते हो उसके equivalent voltage that is VTH और उसके इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस आरटीएच से रिप्लेस कर देते हो, ठीक है। तो जो आपका लोड टर्मिनल होता है उस टर्मिनल को ओपन सर्किट हम लोग करते हैं, वहां से जो भी आपका लोड कनेक्टेड है उसको एलिमिनेट करते हैं और उसके बाद जो remaining part of the network है उसमें हम लोग क्या करते हैं, उसी लोड टर्मिनल के अक्रॉस ओपन सर्किट करके ओपन सर्किट लोड टर्मिनल के अक्रॉस पूरे नेटवर्क का ओपन सर्किट वोल्टेज और थेवेनिन वोल्टेज जिसे आप बोलते हो वो फाइंड करते हैं, साथ में ओपन सर्किट रेजिस्टेंस और थेवेनिन इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हम लोग फाइंड करते हैं। उसके बाद फिर फाइनल हम लोग सर्किट बनाते हैं, उसमें आपका वीटीएच होता है, उसके सीरीज में एक आरटीएच होता है और फाइनली लोड को आप कनेक्ट करते हो आरएल से, ठीक है। और वहाँ पर आपको क्या करते हैं, पूरे करंट को उस, आ, उस सर्किट में आप पूरे करंट को आईएल मानते हो, वहाँ से आईएल का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। जैसे आईएल का वैल्यू फाइंड हो गया उसके बाद वीएल फाइंड कर लेते हैं, वीएल फाइंड करने के बाद power equal to VL into IL, तो कुछ भी आप फाइंड कर सकते हो बेसिकली, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा मेन एम क्या होता है, ये आपका टारगेट टर्मिनल है और इस टारगेट टर्मिनल में आप क्या करते हो, सबसे पहला मेरा एम होता है क्या फाइंड करना, आपका आरटीएच फाइंड करना एंड वीटीएच फाइंड करना, ठीक है। तो basically VTH is also called open circuit voltage and RTH is also called open circuit resistance seen across the load terminal, ठीक है। तो ये बेसिकली मुझे आरटीएच और वीटीएच का वैल्यू फाइंड करना होता है, ठीक है। तो आप क्या करते हो यहाँ पर आपका, क्योंकि हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं network with only independent sources, मतलब इस नेटवर्क में ओनली क्या है, only independent sources present, only independent sources, ठीक है। तो बेसिकली करते क्या है, यहाँ पर आपका जो भी टारगेट टर्मिनल पे लोड कनेक्टेड है उसे आप क्या करते हो, ओपन सर्किट से रिप्लेस करते हो और उसके अक्रॉस पूरे नेटवर्क का, पूरे नेटवर्क का क्या फाइंड करते हो, आरटीएच, और साथ में उसी के अक्रॉस क्या फाइंड करते हो, open circuit voltage that is VTH। तो ये आपका वीटीएच फाइंड करते हैं और ये आरटीएच फाइंड करते हैं, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा बेसिक कॉन्सेप्ट की बात करो। जब आप आरटीएच फाइंड करते हो तब कैसे फाइंड करते हो, बेसिकली जब आपका network with only independent sources दिया जाता है तो उस नेटवर्क में जब आरटीएच फाइंड करते हो तो जो भी इंडिपेंडेंट सोर्सेस होते हैं, जो भी आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होता है या इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है, उसको रिप्लेस कर देते हो उसके इक्विवेलेंट आइडियल इंटरनल इंपेडेंस से। तो अगर मैं बात करूं कि आपका आइडियल वोल्टेज सोर्स का जो इंटरनल रेजिस्टेंस होता है वो कितना होता है, जीरो जीरो ओम होता है, ठीक है। तो बेसिकली जो भी इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होते हैं उसे रिप्लेस कर देते हैं शॉर्ट सर्किट से, और जो भी इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होता है उसका आइडियल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होता है, इन्फिनाइट होता है। इसलिए आप बोलते हो कि आपका आइडियल करंट सोर्स इंडिपेंडेंट जो भी करंट सोर्स होते हैं उसको आप क्या करते हो, रिप्लेस कर देते हो ओपन सर्किट से, और जो भी इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है उसे रिप्लेस कर देते हो किससे, दैट इज शॉर्ट सर्किट से, ठीक है। तो जब आप आरटीएच फाइंड करते हो, जब आप आरटीएच फाइंड करते हो तो पहला एम मेरा क्या होता है कि all the independent current sources, all the independent sources जो होंगे, ऑल द इंडिपेंडेंट सोर्सेज को आप क्या करते हो, sources are eliminated, all the independent sources are eliminated. और all the independent sources are eliminated का मतलब क्या हो गया कि जो भी आपका इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होगा, इंडिपेंडेंट करंट सोर्स जो भी होगा, इंडिपेंडेंट करंट सोर्स, उसे आप किससे रिप्लेस कर देते हो, ओपन सर्किट से, ठीक है। और जो भी आपका इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है, जो भी आपका इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है, जो भी इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स होता है उसको आप रिप्लेस कर देते हो किससे, शॉर्ट सर्किट से। इसे आप रिप्लेस कर देते हैं किससे, शॉर्ट सर्किट से। क्यों? क्योंकि आपका इंडिपेंडेंट और इंडिपेंडेंट जो वोल्टेज सोर्स होता है उसका आइडियल इंटरनल रेजिस्टेंस कितना होता है, जीरो होता है, और जीरो रेजिस्टेंस का मतलब होता है शॉर्ट सर्किट, ठीक है। जीरो ओम रेजिस्टेंस का मतलब क्या होता है, शॉर्ट सर्किट, और इन्फिनाइट ओम रेजिस्टेंस का मतलब कितना होता है, दैट इज ओपन सर्किट। तो जो भी इंडिपेंडेंट करंट सोर्स है उसे आप रिप्लेस करते हो किससे, ओपन सर्किट से, ठीक है। तो आई थिंक आपको यहाँ पर समझ में आया होगा कि आपका कि इंडिपेंडेंट करंट सोर्स को हम लोग ओपन क्यों करते हैं और इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स को हम लोग शॉर्ट सर्किट से क्यों रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। तो ये तो आपका आरटीएच फाइंड करने का मेथड हो गया। फिर उसी तरह से आप जब वीटीएच फाइंड करते हो तो अगेन क्या करते हो, जो भी आपका लोड टर्मिनल है उसमें लोड को आप क्या करते हो, वहां से रिमूव करते हो, और वहां पर ओपन सर्किट लोड टर्मिनल के अक्रॉस आप क्या करते हो, ओपन सर्किट वोल्टेज और थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज आप फाइंड करते हो, ठीक है। फिर फाइनली हम लोग क्या करते हैं, थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट बनाते हैं, उसके बाद लोड में करंट फाइंड करते हैं I L equal to V T H upon R T H plus R L से। उसके बाद आपको जो भी फाइंड करना, अगर पावर फाइंड करना है आपका लोड रेजिस्टेंस में, तो आप क्या करोगे, power P L equal to V L into I L से फाइंड कर लोगे, ठीक है। तो चलिए इससे रिलेटेड एक सबसे पहला क्वेश्चन लेते हैं हम लोग, बेसिक सा क्वेश्चन, उसको हम लोग सॉल्व करते हैं। उसके बाद उससे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग उसमें क्या अप्रोच होगा हमारा उस क्वेश्चन को सॉल्व करने का, ठीक है। तो चलिए सबसे पहला जो आपका सबसे बेसिक टाइप का क्वेश्चन जो आपका दिया हुआ रहेगा उसमें आपको फाइंड करना है that is R T H and V T H का वैल्यू, ठीक है। तो चलिए एक क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। सपोज दैट आपका एक यहाँ पर मान लो वोल्टेज सोर्स कनेक्टेड है टेन वोल्ट का, यहाँ से रेजिस्टेंस कनेक्टेड है टेन ओम, फिर अगेन यहाँ से भी एक रेजिस्टेंस कनेक्टेड है ट्वेंटी ओम का, ठीक है, यहाँ पर भी एक, एक आपका रेजिस्टेंस कनेक्टेड है टेन ओम का, यहाँ से एक करंट सोर्स कनेक्टेड है, ठीक है, टू एम्पियर सपोज that. फिर अगेन यहाँ से कनेक्टेड है आपका ट्वेंटी ओम, और ये आपका टारगेट टर्मिनल है। ये क्या आपका टारगेट टर्मिनल, एक रैंडम सा क्वेश्चन मैंने कोई ले लिया, ठीक है। तो अब एक चीज बताइए, ये आपका टारगेट टर्मिनल है ए बी टर्मिनल। अब इसी के क्रॉस मुझे फाइंड करना है कि टारगेट टर्मिनल के क्रॉस ए बी के क्रॉस आपका आर टी एच का वैल्यू क्या होगा और वी टी एच का वैल्यू क्या होगा, ठीक है। और ये क्या है आपका network with only independent sources. इसमें जितने भी सोर्सेस आपको दिख रहे होंगे ये सारे क्या हैं, इंडिपेंडेंट सोर्सेस हैं, ठीक है। तो बेसिकली ये हमारा क्या है, this is the part number one. और पार्ट नंबर टू को इसके नेक्स्ट सब्सिक्वेंट लेक्चर में हम लोग डिस्कस डिस्कस करेंगे। और पार्ट नंबर थ्री जो होगा वो लास्ट लेक्चर होगा Thevenin's Theorem का, that is lecture number twenty one, tricky network theory का, उसमें हम लोग डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग आरटीएच और वीटीएच फाइंड करते हैं। एक सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, सबसे पहले to find to find RTH, सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, आरटीएच फाइंड करते हैं, ठीक है। तो मैंने बताया क्या कि आरटीएच जब फाइंड करोगे तो जितने भी इंडिपेंडेंट वोल्टेज सोर्स है उसको रिप्लेस कर दोगे किससे, शॉर्ट सर्किट से, और जो भी इंडिपेंडेंट करंट सोर्स होगा उसको किससे रिप्लेस करोगे, ओपन सर्किट से। क्यों होता है वो मैंने बता दिया, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इस वोल्टेज सोर्स को रिप्लेस कर देते हैं किससे, शॉर्ट सर्किट से। और यहाँ पर क्या रेजिस्टेंस है, this is ten ohm. उसके बाद क्या कनेक्टेड है यहाँ पर, ट्वेंटी ओम। उसके बाद क्या कनेक्टेड है यहाँ से आपका टेन ओम कनेक्टेड है। यहाँ पर एक करंट सोर्स है उसको रिप्लेस कर दो किससे, ओपन सर्किट से, ठीक है। उसके बाद यहाँ से कनेक्टेड है आपका this is twenty ohm, और ये हमारा टारगेट टर्मिनल है ए बी, ठीक है। A B is the target terminal. इसके क्रॉस क्या फाइंड करना है, आरटीएच का वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ पर ध्यान दीजिए, ये अगर आपका बी टर्मिनल है, अगर ये बी टर्मिनल है तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्तों, यहाँ पर ये भी आपका बी टर्मिनल हो जाएगा, ये भी बी टर्मिनल हो जाएगा, ये भी बी टर्मिनल और ये भी बी टर्मिनल हो जाएगा, क्योंकि आपका देखो यहाँ से यहाँ तक क्या है, ये शॉर्ट सर्किट है, ठीक है। यहाँ से यहाँ तक क्या है, शॉर्ट सर्किट है, मतलब क्या होगा, सारे जगह पे पोटेंशियल सेम है। तो इसको आपको मैंने बताया था कि सेम जो पोटेंशियल होगा उसको उसको क्या किससे रिप्रेजेंट करेंगे, सेम पॉइंट से रिप्रेजेंट करेंगे। तो यहाँ से यहाँ तक आप देख रहे होंगे पूरा शॉर्ट सर्किट लाइन है। तो यहाँ पर अगर ये पॉइंट बी है तो ये भी पॉइंट बी है, ये भी पॉइंट बी है, हर जगह पे क्या होगा, पोटेंशियल सेम होगा, ठीक है। चलिए अब यहाँ पर अगर मैं बात करूं, ये टर्मिनल क्या हो गया आपका, ए टर्मिनल है, ठीक है। तो अब बताइए यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो ये दोनों रेजिस्टेंस किस में आ जाएंगे, ये दोनों रेजिस्टेंस तो सीरीज में आ जाएंगे, क्योंकि यहाँ से तो करंट क्या होगा, जीरो एम्पियर होगा। तो इस वाले टेन ओम और ट्वेंटी ओम में क्या होगा, सेम रेजिस्टेंस फ्लो करेगा। इसका मतलब ये दोनों रेजिस्टेंस किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। तो टेन ओम और ट्वेंटी ओम का कितना हो जाएगा, थर्टी ओम हो जाएगा। ठीक है, अगर ये थर्टी ओम हो जाएगा, और एक चीज़ ध्यान दीजिए कि अगर ये बी टर्मिनल है और यहाँ पर ये ए टर्मिनल है, तो यहाँ पर मैं मान लेता हूँ कि दिस इज टर्मिनल सी, इसको क्या मान लेते हैं, दिस टर्मिनल इज सी. तो अब एक चीज़ ध्यान दीजिए कि बी टू सी कितना है, ट्वेंटी ओम है, और अगेन बी टू सी कितना है, टेन ओम है। इसका मतलब ये ट्वेंटी ओम और टेन ओम किस में आ जाएगा, पैरेलल कनेक्शन में आ जाएगा, क्योंकि दो सेम पॉइंट के बीच में अगर डिफरेंट एलिमेंट कनेक्टेड होते हैं तो वो कैसा कनेक्शन होता है, दैट इज पैरेलल कनेक्शन। ठीक है, तो यहाँ पर अगर मैं बात करूं टेन और ट्वेंटी का क्या हो जाएगा, तो मैंने बताया था शॉर्टकट क्या कि आर पैरेलल विथ अगर टू आर के फॉर्म में हो तो उसका आंसर डायरेक्टली क्या हो जाता है, टू आर बाई थ्री। ठीक है, तो यहाँ पर क्या होगा, दिस इज टेन ओम, इसको मान लेते हैं आर, और ये क्या है आपका, दिस इज टू आर. तो इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, डायरेक्टली पैरेलल में कनेक्टेड है, तो इसका हो जाएगा two R by three. Two R by three का मतलब हो गया टू बाई थ्री, और आर का वैल्यू कितना है टेन, तो ये इसका आपका हो जाएगा ट्वेंटी बाई थ्री। ये क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी बाई थ्री। अब देखिए यहाँ पर सिंपल सा हो गया क्वेश्चन अब। ठीक है, ये ट्वेंटी बाई थ्री जो इसका ओवरऑल आया, ठीक है, ये ट्वेंटी बाई थ्री और ये थर्टी ओम किस में आ जाएंगे, सीरीज में, क्योंकि इसका जो ओवरऑल कॉम्बिनेशन का आएगा ये रेजिस्टेंस और ये थर्टी ओम रेजिस्टेंस की दोनों किस में आ जाएंगे, सीरीज में आ जाएंगे। तो फाइनली बताइए आरटीएच का जो वैल्यू आएगा वो कितना आ जाएगा, थर्टी ओम और इन सीरीज विथ ट्वेंटी बाई थ्री, और सीरीज में क्या होते हैं, रेजिस्टेंस ऐड हो जाते हैं। ठीक है, तो थर्टी और प्लस ट्वेंटी बाई थ्री, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, देखिए यहाँ एलसीएम लीजिए थ्री, ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा नाइन्टी प्लस ट्वेंटी, ठीक है, यहाँ पर क्या है वन, ठीक है, थ्री एलसीएम आया, वन थ्री जा थ्री और थ्री थर्टी जा नाइन्टी, तो नाइन्टी प्लस ट्वेंटी कितना हो गया आपका, यहाँ पर बताइए वन वन जीरो अपॉन थ्री। ठीक है, तो ये आपका आ गया आरटीएच का value one one zero upon three, एक सौ दस बटा तीन। ठीक है, चलिए ये तो आपका वैल्यू आ गया किसका, आरटीएच का। अब हम लोग क्या करते हैं, इसमें वीटीएच फाइंड करते हैं। ठीक है, इसको आप नोट कर लीजिए। ठीक है, अब हम लोग इसमें क्या करते हैं, वीटीएच का वैल्यू फाइंड करते हैं। ठीक है, नोट कर लीजिए। ठीक है, चलिए अब हम लोग देखते हैं इसमें वीटीएच कैसे फाइंड करेंगे। तो to find VTH, to find VTH, ठीक है, VTH is also called open circuit voltage और थेवेनिन्स इक्विवेलेंट वोल्टेज। ठीक है, तो अब एक चीज बताइए, जैसे आप वीटीएच फाइंड करते हो तो क्या करते हो, लो टर्मिनल यहाँ पर क्या है, लो टर्मिनल ऑलरेडी ओपन है, तो आपको यहाँ पर क्या करना, ओपन सर्किट रिप्लेस करने की जरूरत नहीं है, target terminal is already open. ठीक है, तो अब देखिए यहाँ पर मैं अगर वीटीएच फाइंड करूँ तो वीटीएच आपको देखिए कैसे फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, इसी क्वेश्चन में आपको वीटीएच फाइंड करना है।
तो देखिए यहाँ पर क्या होगा, टारगेट टर्मिनल ऑलरेडी ओपन है, तो इसको मैं असाइन कर देता हूँ कि यहाँ पर जो आपका वोल्टेज होगा this is V O C और V T H, V O C और वी टी एच, ठीक है। अब एक चीज़ ध्यान दीजिए, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ कि नीचे आपका क्या है, पूरा आपका ग्राउंड टर्मिनल है और ये सारे सेम पोटेंशियल पे है, this is zero volt, zero volt and again zero volt, ठीक है। अब एक चीज़ देखिए, यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये ओपन सर्किट से डायरेक्टली कनेक्टेड है 20 ओम, इसका मतलब 20 ओम रेजिस्टेंस में क्या करंट फ्लो करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा, क्योंकि डायरेक्टली क्या है, ये ओपन सर्किट ब्रांच से कनेक्टेड है, ठीक है। तो आपका क्या हो जाएगा, इसमें तो करंट क्या हो जाएगा, जीरो एम्पियर हो जाएगा। जब इसमें करंट ही जीरो एम्पियर हो जाएगा, इसका मतलब इसमें वोल्टेज भी क्या हो जाएगा, जीरो एम्पियर, जीरो वोल्ट हो जाएगा, ठीक है। तो जैसे ये वोल्टेज ड्रॉप जीरो हो गया तो ये डायरेक्टली वी ओ सी कहाँ पे आ जाएगा, ये डायरेक्टली टू एम्पियर करंट सोर्स के क्रॉस आ जाएगा, that is V T H और वी ओ सी, क्योंकि इसमें तो ड्रॉप ही नहीं है। जब इसमें केवीएल अप्लाई करोगे तो we across two ampere और minus this drop minus V O C equal to zero, तो इसमें ड्रॉप ही नहीं हो रहा, तो डायरेक्टली ये वी ओ सी कहाँ पे आ जाएगा, that is across the two ampere current source, तो ये वी ओ सी कहाँ पे आ जाएगा, इसके अक्रॉस आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ पर हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ पर क्या होगा, क्योंकि कोई भी वोल्टेज लेवल होता है किसी भी पॉइंट का, वो किसके रिस्पेक्ट में, तो ग्राउंड के रिस्पेक्ट में होता है, तो यहाँ तो आपका क्या हो गया, this is V O C, ठीक है। ये आपका क्या हो गया, वी ओ सी हो गया, और यहाँ पर आपका टेन वोल्ट कनेक्टेड है। अब ऐसा भी हम लोग कर सकते हैं, अगर आप चाहो तो यहाँ पर सोर्स ट्रांसफॉर्मेशन भी अप्लाई कर सकते हो, ठीक है, और थोड़ा सा सिंपल हो जाएगा क्वेश्चन, ठीक है। या फिर आप क्या कर सकते हो, इस नोड का पोटेंशियल हम लोग मान लेते हैं और वहां पर हम लोग मान लेते हैं कि यहाँ का पोटेंशियल क्या है, वी एक्स है। एक नोडल एनालिसिस यहाँ पे लगाएंगे, एक नोडल एनालिसिस वी ओ सी वाले नोड पे लगाएंगे, दो अननोन है, दो इक्वेशन बनेगा, यहाँ से डायरेक्टली आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत सारा मेथड हो सकता है कि इस एक, एक ही नेटवर्क को सॉल्व करने के बहुत सारे मेथड हो, आ हो सकते हैं। तो जो आपको इजी लगता है, जो एट ए टाइम आपके माइंड में क्लिक करता है, बस उसे आप अप्लाई कर दीजिए, ठीक है, सोचिए मत, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर अगर मैं बात करूं तो एक नोडल एनालिसिस मैं यहाँ लगा देता हूं और एक नोडल एनालिसिस यहाँ पे लगा देते हैं, दो इक्वेशनों का फटाफट सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। सबसे पहले हम लोग क्या करते हैं, applying, applying nodal analysis at, applying nodal analysis at कहाँ पे, एट वी ओ सी वाले नोड पे, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम लोग नोडल एनालिसिस लगाएं तो क्या होगा बताइए, ठीक है। तो जिस नोड पे आप नोडल एनालिसिस लगाते हो उस नोड के पोटेंशियल को आप हाईएस्ट मानते हो, that is all the current जो उस ब्रांच से कनेक्टेड है वो सारे क्या होंगे, उस नोड से आउटगोइंग करंट होंगे, क्योंकि उस उस नोड को बेसिकली आप हाईएस्ट पोटेंशियल पे मानते हो और करंट फ्लो करता है हायर टू लोअर पोटेंशियल, तो उस नोड पे, जिस नोड पे आप नोडल एनालिसिस लगा रहे हो उस नोड से सारे ब्रांच जो भी कनेक्टेड होंगे उसमें करंट को क्या मानेंगे, आउटगोइंग मानेंगे, ठीक है। तो चलिए यहाँ से अगर मैं बात करूँ तो इस VOC वाले नोड पे हम नोडल एनालिसिस लगा देते हैं। तो यहाँ से देखिए ये क्या है, यहाँ से एक ब्रांच से करंट आ रहा है, कितना आ रहा है, 2 एम्पियर। तो इसको क्या मानेंगे, जो इनकमिंग करंट होता है, साइन कन्वेंशन मैंने बताया है कि आपका साइन कन्वेंशन, आप पूरा साइन कन्वेंशन पूरे नेटवर्क थ्योरी में मैं एक ही लेके चलता हूँ, ठीक है। क्या होता है आपका, जो भी आपका आउटगोइंग करंट होता है, आउटगोइंग करंट उसे आप क्या लेते हो, outgoing current, all the outgoing current is taken to be positive, और जो भी आपका इनकमिंग करंट होता है, इनकमिंग करंट, वो सारे को क्या लेते हो आप, निगेटिव लेते हैं, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर VOC से कौन कौन से ब्रांच कनेक्टेड है, एक 20 ओम वाला ब्रांच कनेक्टेड है, ठीक है, उसमें तो करंट ही जीरो ओपन सर्किट कनेक्टेड है, एक आपका 2 एम्पियर वाला ब्रांच है और एक 10 ओम वाला ब्रांच है, ठीक है। तो तीन ब्रांच बेसिकली यहाँ से कनेक्टेड है। तो चलिए यहाँ पर हम लोग लगाते हैं नोडल एनालिसिस, ठीक है। तो ये देखिए 2 एम्पियर इनकमिंग है तो माइनस टू, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर इस वाले ब्रांच में कितना करंट फ्लो कर रहा है, 0 एम्पियर, तो यहाँ से 0 हो गया। उसके बाद देखिए 10 ओम वाले ब्रांच में कितना करंट होगा, that will be equal to क्या होगा, V O C higher potential minus lower potential V X upon क्या हो जाएगा, 10 ओम इक्वल टू 0, ठीक है। तो एक इक्वेशन दोस्तों यहाँ से आपको जनरेट हो जाएगा, that is कितना हो जाएगा, V O C minus V X by ten equal to क्या हो गया, 2 हो गया। तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, V O C minus V X equal to twenty, और इसको हम लोग मान लेते हैं इक्वेशन नंबर 1, ठीक है। एक इक्वेशन आपको और चाहिए क्योंकि दो अननोन है यहाँ पर। अब हम लोग क्या करते हैं, एक नोडल एनालिसिस लगा देते हैं कहाँ पे, वी एक्स पे, ठीक है। तो अगेन नोडल एनालिसिस कहाँ पे, एट वी एक्स पे, वी एक्स नोड पे लगाइए। तो क्या होगा, यहाँ पर वी एक्स नोड को क्या मानेंगे, वी एक्स पोटेंशियल को हायर मानेंगे, तो यहाँ से सारे भी करंट जो भी होंगे वो क्या होंगे, आउटगोइंग करंट होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ से तीन ब्रांच कनेक्टेड है, तो इस वाले ब्रांच में कितना करंट फ्लो करेगा बताइए, V X minus ten upon ten plus इस वाले ब्रांच में ट्वेंटी ओम में देखिए कितना होगा, V X minus zero upon twenty और plus V X minus V O C, V X minus V O C upon कितना हो जाएगा, that is ten equal to zero. तो यहाँ से एक इक्वेशन जनरेट हो गया, तो यहाँ से आप एलसीएम ले लीजिए सिंपल सा, ये ट्वेंटी हो गया, तो यहाँ से कितना होगा, two V X minus twenty plus V X plus two V X minus minus two V O C equal to zero, ठीक है। आप क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, ये जीरो आपका हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा आपका, देखिए यहाँ पर टू टू और वन कितना हो जाएगा, फाइव we x और minus two V O C equal to twenty, this is equation number two, ठीक है। बस नेटवर्क थ्योरी का काम यहाँ पर खत्म हो गया, ठीक है। अब पूरा क्या है, मैथमेटिक्स है, दो इक्वेशन है, आप डायरेक्टली इजीली सॉल्व कर सकते हो, दोनों लीनियर इक्वेशन है, ठीक है। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, यहाँ से आप देखिए इक्वेशन वन और टू को हम लोग सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपका सेकेंड इक्वेशन क्या है, minus V O C plus five V X equal to twenty, ठीक है। यहाँ पर भी क्या हो गया आपका, that is twenty.
ठीक है, तो ये तो बेसिकली क्या हो गया, इक्वेशन नंबर टू हो गया। अब दोनों को सॉल्व कर लीजिए। मुझे क्या फाइंड करना है, वी ओ सी का वैल्यू फाइंड करना है, तो वी एक्स को यहाँ से क्या करते हैं, कटा देते हैं। ठीक है, तो यहाँ से क्या होगा, इसको फाइव से मल्टीप्लाई कर दो और इसको क्या करो, वन से मल्टीप्लाई कर दो। ठीक है, आपको लीनियर इक्वेशन सॉल्व करने के लिए आता होगा, यहाँ तो मैथमेटिक्स है ये। तो बस ये क्या हो जाएगा, दोनों इक्वेशन को ऐड कर देते हैं। तो ऐड कर देंगे तो क्या हो जाएगा आपका, ये फाइव वी एक्स और five V X cancel out हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए ये क्या हो जाएगा, फाइव वी ओ सी और माइनस टू वी ओ सी क्या हो जाएगा, थ्री वी ओ सी, ठीक है, इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका, देखिए ये हंड्रेड और प्लस ट्वेंटी कितना हो गया, वन ट्वेंटी हो गया। ठीक है, तो यहाँ से वी ओ सी का वैल्यू बताइए, आई क्या होगा, वी टी एच होगा। ठीक है, इक्वल टू कितना हो गया, वन ट्वेंटी अपॉन कितना हो गया, थ्री, तो थ्री फोर जा ट्वेल्व, तो टोटल कितना आ गया आपका, that is V T H equal to V O C equal to forty volt. ठीक है, अब देखिए यहाँ पर अगर कैलकुलेशन मिस्टेक नहीं है तो ये आंसर राइट है। एक बार आप चेक कर लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि क्या ये आंसर सही है। और आपको अगर कोई और मेथड से सॉल्व करना है तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा कि कौन सा मेथड और अप्लाई कर सकते हो। बहुत सारे सो मेनी मेथड हो सकते हैं। ठीक है, तो चलिए इस क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर लिए। अब एक और क्वेश्चन लेते हैं, ये तो बेसिक क्वेश्चन था जिससे रिलेटेड आपका दिया रहेगा, टारगेट टर्मिनल दिया रहेगा और उस टारगेट टर्मिनल के अक्रॉस आपको वीटीएच और आरटीएच का वैल्यू फाइंड करना रहेगा। ठीक है, अब इसी से रिलेटेड एक एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन हम लोग देख लेते हैं। उसमें आपको हिडन रहेगा, उसमें आपको आइडेंटिफाई करना, बेसिकली आपको सोचना है कि कौन सा मेथड आप अप्लाई कर सकते हो। ठीक है, तो उस क्वेश्चन को हम लोग देखते हैं, वो एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन होते हैं थेवेनिन्स और नॉर्टन्स थ्योरम पे बेसिकली। ठीक है, तो उसको आप Thevenin's Theorem से भी सॉल्व कर सकते हो, उसको बेसिकली आप नॉर्टन्स थ्योरम से भी अप्लाई कर करके सॉल्व कर सकते हो। तो यहाँ पर उस क्वेश्चन को हम लोग भी सॉल्व करते हैं। ठीक है, तो ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टू, ये एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन है Thevenin's Theorem या नॉर्टन्स थ्योरम का, तो उसको दोनों मेथड से हम लोग सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले क्वेश्चन हम लोग पढ़ लेते हैं। The black box shown below contains linear resistors and independent sources, और आपका दिया हुआ है for R equal to zero ohm and R equal to two ohm current I equal to three ampere and one point five ampere respectively. इसका मतलब यहाँ पर आपका आर जो कनेक्टेड है इसका वैल्यू क्या हो रहा है, वेरी कर रहा है। ठीक है, तो यहाँ पर जब आर का वैल्यू जीरो ओम है, जब आर का वैल्यू जीरो ओम है उस समय करंट उसमें कितना फ्लो कर रहा है, that is three ampere. और जब आर का वैल्यू टू ओम हो जाता है तो उस समय करंट कितना फ्लो कर रहा है उसमें, that is one point five ampere respectively. Then find the value of I when R equal to one ohm. ठीक है, और इस टाइप का क्वेश्चन का ट्रेंड Gate में बहुत आपका आया हुआ क्वेश्चन है इस टाइप का। ठीक है, तो Gate का Gate का बेसिकली ये ट्रेंड होता था, Gate में ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, तो देखिए यहाँ पर अब SSC -JE में भी आप देखोगे कि आपका लास्ट ईयर या इससे पहले आपका 2018 2018 और 2017 का आप क्वेश्चन निकाल कर देखोगे तो वहां पर भी आपको इस टाइप का क्वेश्चन दिख जाएगा, ठीक है। तो बेसिकली जो SSC -JE में अब जो ट्रेंड बना है क्वेश्चन आने का, आपका नेटवर्क थ्योरी देखो या फिर आपका और भी जो आपका पावर सिस्टम मशीन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन आप बन रहे हैं वो आप ट्रिकी और अच्छे क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। तो आपका प्रीवियस ईयर Gate और प्रीवियस ईयर जो IES के जो क्वेश्चन होते हैं, जो आपका बेसिकली ESE engineering services examination का जो आपका क्वेश्चन होता है वो फ्रीक्वेंटली रिपीट होते हैं SSC -JE वाले एग्जाम में, ठीक है। तो बस जो भी SSC -JE का भी प्रिपरेशन कर रहे होंगे या फिर Gate 2021 के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उस लोग काफ़ी ध्यान से देखेंगे इस लेक्चर को, ठीक है। तो चलिए इसे हम लोग सॉल्व करते हैं। आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पर, अगर मैं बात करूं तो आपका जब आर का वैल्यू वेरी कर रहा है तो उसमें करंट भी क्या हो रहा है, वेरी कर रहा है। तो आपका क्या दिया हुआ है यहाँ पर बताइए, given that given that when when R equal to zero तो उस समय करंट कितना फ्लो कर रहा है, उसमें थ्री एम्पियर का करंट फ्लो कर रहा है। सेकेंड कंडीशन दिया हुआ है कि when R equal to when R equal to कितना हो जा रहा है, टू ओम, तो उस समय करंट उसमें कितना फ्लो कर रहा है, that is आधा हो जा रहा है, that is one point five ampere. तो पूछा गया है कि आपका when when R equal to अगर वन ओम होगा उस समय उसमें करंट कितना फ्लो करेगा, ठीक है। इस टाइप का क्वेश्चन, ठीक है। तो आपको बेसिकली पता है ये मेरा क्या है, लोड टर्मिनल है, इसको मैं मान लेता हूँ टारगेट टर्मिनल ए बी, जहां पर आपका लोड कनेक्टेड है। तो आप, आपका जो ब्लैक बॉक्स, इस ब्लैक बॉक्स के अंदर क्या क्या है, इस ब्लैक बॉक्स में दिया हुआ है कि लीनियर रजिस्टर है, ठीक है, लीनियर रजिस्टर्स कनेक्टेड हैं और साथ में क्या कनेक्टेड है, एंड इंडिपेंडेंट सोर्सेज, और क्या कनेक्टेड है, इंडिपेंडेंट सोर्सेज कनेक्टेड, ठीक है। मुझे नहीं पता है कि इसमें और मतलब उसका वैल्यू क्या है, कितने ओम के रेजिस्टेंस कनेक्टेड है और या जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज कनेक्टेड है उसका वैल्यू क्या है, उसे मतलब मतलब ही नहीं है, ठीक है, it doesn't matter, ठीक है। तो आपको क्या करना पड़ेगा, अगर मैं बात करूं तो इतना तो मुझे इन्फॉर्मेशन पता है ना कि इस वाले ब्लैक बॉक्स में क्या है, लीनियर रजिस्टर्स और साथ में इंडिपेंडेंट सोर्सेस हैं। तो अगर आप इस ब्लैक बॉक्स को रिप्लेस कर दो उसके थेवेनिन्स इक्विवेलेंट सर्किट या नॉर्टन्स इक्विवेलेंट सर्किट से, तो हमारा काम यहाँ पे बन सकता है, ठीक है। तो बेसिकली हम क्या करते हैं कि इस टारगेट टर्मिनल के अक्रॉस इस ब्लैक बॉक्स का वीटीएच और आरटीएच का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं, क्योंकि इसमें कुछ पैसिव एलिमेंट जो भी कनेक्टेड रेजिस्टेंस है उसका इक्विवेलेंट क्या होगा, आरटीएच होगा, और जो भी आपका सोर्सेज कनेक्टेड है उसका इक्विवेलेंट क्या होगा, that is VTH होगा, ठीक है। तो इस ब्लैक बॉक्स का हम लोग क्या करते हैं, इस ब्लैक बॉक्स को रिप्लेस कर देते हैं उसके Thevenin's equivalent voltage that is VTH और आरटीएच से, इसको रिप्लेस कर देते हैं। और ये आपका क्या है, टारगेट टर्मिनल है ए बी, जहाँ पे आपका क्या कनेक्टेड है, लोड कनेक्टेड है, और उस लोड का वैल्यू दे रखा है आर है, ठीक है, और ये आर का वैल्यू वेरी कर रहा है, ठीक है। तो मैं यहाँ पर एक जनरल इक्वेशन मैं यहाँ से निकाल लेता हूँ, ठीक है। तो इसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है पूरे सर्किट में, आई फ्लो कर रहा है, उसको हम लोग आई मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से बताइए from the given circuit, from the given circuit I का वैल्यू क्या होगा, आई इक्वल टू होगा वी टी एच अपॉन क्या होगा आर टी एच और प्लस आर, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर वन, ठीक है। और गिवन कंडीशन आपका देखिए, जब आर का वैल्यू कितना है, जीरो ओम है, उसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है, थ्री एम्पियर फ्लो कर रहा है, ठीक है। तो अब पुट कीजिए वैल्यू, आई का वैल्यू कितना है, थ्री एम्पियर है, आई का वैल्यू कितना है, थ्री एम्पियर है। कब, जब आपका आर का वैल्यू कितना है, जब आर का वैल्यू कितना है, देखो यहाँ पर जीरो, तो यहाँ से आपका क्या हो जाएगा, वी टी एच और आर टी एच में रिलेशन निकल गया, वी टी एच इक्वल टू कितना हो गया, थ्री आर टी एच, इसको मान लेते हैं इक्वेशन नंबर टू, ठीक है। तो अब देखिए यहाँ पर सेकेंड कंडीशन में लगाता हूँ, आई का वैल्यू कितना हो जाता है, दैट इज 1.5 एम्पियर हो जाता है। कब, जब आर का वैल्यू कितना है, जब आर का वैल्यू टू ओम है। तो यहाँ पर क्या होगा, this is R T H plus R का वैल्यू टू ओम। तो यहाँ से एक इक्वेशन क्या मिला मुझे, V T H equal to one point five R T H और प्लस कितना हो जाएगा, थ्री प्लस थ्री, ठीक है। अब यहाँ से आर टी एच का वैल्यू फाइंड कर लेते हैं। अब बताइए वी टी एच इक्वल टू कितना है, वी टी एच इक्वल टू है थ्री आर टी एच, ये आपका वी टी एच का वैल्यू यहाँ रख दो, तो कितना हो जाएगा आपका थ्री आर टी एच, और यहाँ से इसको उधर ले आते हैं तो one minus one point five R T H equal to three, ठीक है। तो यहाँ से one point five R T H का वैल्यू कितना निकल गया, थ्री, तो आर टी एच का वैल्यू कितना हो जाएगा दोस्तों बताइए, थ्री बाई वन पॉइंट फाइव, ये पॉइंट यहाँ से हटाए तो क्या होगा, जीरो हो गया, ठीक है। तो कितना हो जाएगा आपका फिफ्टीन टू जा थर्टी, तो कितना हो गया, टू ओम हो गया, ठीक है। तो ये वैल्यू निकल गया किसका, आर टी एच का। और यहाँ पर इक्वेशन आपको पता है, दोनों में रिलेशन दिया हुआ है वी टी एच और आर टी एच में, तो वी टी एच इक्वल टू कितना हो जाएगा थ्री और इंटू आर टी एच का वैल्यू कितना आ चुका है टू ओम, तो कितना हो गया ये, दैट इज सिक्स वोल्ट। ये क्या हो गया, सिक्स वोल्ट पता चल गया, ठीक है। अब इसको हम लोग क्या कर सकते हैं, जब आपका वी टी एच और आर टी एच पता चल गया तो उसको आप रिप्लेस कर दो उससे। वी टी एच का वैल्यू कितना आया सिक्स वोल्ट, आर टी एच का वैल्यू कितना आ चुका है हमारा टू ओम। अब इसमें पूछ रहा है कि जब आपका लोड वन ओम हो जाएगा, जब आर का वैल्यू वन ओम है उस समय करंट कितना फ्लो कर रहा है, तो यहाँ पर हम लोग लोड को रिप्लेस कर देते हैं किससे, वन ओम से। तो उस समय पूछा है कि उसमें करंट कितना फ्लो कर रहा है, आप इजीली नहीं फाइंड कर सकते हो। अब इसमें रहा क्या क्वेश्चन में, ठीक है। तो अब यहाँ से क्या हो जाएगा आपका I equal to six upon कितना हो जाएगा टू प्लस वन थ्री, तो कितना हो गया टू, तो आई का वैल्यू कितना आ जाएगा, that is two ampere is the right answer.
ठीक है, तो ये इस टाइप का क्वेश्चन Gate में फ्रीक्वेंटली आता है, ठीक है, और SSC -JE का भी अब ट्रेंड बन गया इस टाइप के क्वेश्चन का, ठीक है। तो आप इसे ध्यान से देखिएगा, आपका अगर पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है Thevenin's Theorem और नॉर्टन थ्योरम का, तो इस टाइप का क्वेश्चन को आप इजीली हैंडल कर लोगे, ठीक है। तो बस इस लेक्चर में इतना ही, आपसे मिलेंगे हम लोग next lecture Tricky Network Theory के लेक्चर नंबर 20 में और एक न्यू क्वेश्चन के साथ। आप बेसिकली उसमें क्या होगा, हम लोग डिस्कस करेंगे question based on part number 2। और पार्ट नंबर 2 हमारा क्या है Thevenin's Theorem का, a network with both independent and dependent sources. तो वो बेसिकली कुछ अच्छे क्वेश्चन होते हैं जब आपका इंडिपेंडेंट सोर्सेज भी प्रेजेंट होते हैं और डिपेंडेंट और कंट्रोल सोर्सेज भी प्रेजेंट होते हैं जब नेटवर्क में, तो उस टाइप के क्वेश्चन को आप कैसे हैंडल करोगे, तो उसे हम सिखाने वाले हैं इससे नेक्स्ट सब्सिक्वेंट लेक्चर में, तो उसे आप देखना नहीं ना भूलेंगे, that is Tricky Network Theory का लेक्चर नंबर 20, ठीक है। तो आज के लेक्चर में बस इतना ही। So thank you very much. और अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें ताकि हमारे आने वाले हर लेक्चर का नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचे सबसे पहले, ठीक है। So thank you very much and all the best.